हेलो गाइस, तो आज के इस लेक्चर में हम July 2023 के सभी environment से रिलेटेड current affairs को डिस्कस करने वाले हैं। और ये क्लास आपकी जो है वो environment से रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं, चाहे NET/JRF हो, चाहे आपका UPSC या State PCS हो, इन सभी के लिए यूज़फुल होने वाली है। तो मेरे साथ चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। और इससे पहले मैंने मई और जून महीने के भी current affairs को कवर किया है, वो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ है हमारी जुलाई की इम्पॉर्टेंट, वो है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट बिल 2023। तो अभी हाल ही में हमारे बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो एक्ट है उसमें कुछ अमेंडमेंट किया गया है, क्या है वो देख लेते हैं। तो ये बिल जो है अमेंडमेंट का, ये दोनों हाउसेस से पास हो गया है जुलाई में, और थर्ड अगस्त को ये ऑलरेडी एक एक्ट बन चुका है जब इसे प्रेसिडेंशियल असेंट मिल गई तब, ठीक है। तो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट जो 2002 में आया था ओरिजिनली, ये भी हमें ईयर याद रखना है। कब आया था? जब UN convention on biological diversity sign की गई थी 1992 में, जो हमारा रियो डी जेनेरियो समिट हुआ था वहाँ पर ये साइन की गई थी। बाकी के भी तीन कन्वेंशंस थे वहाँ पे, उसमें से ये एक था। इसका एम क्या था? बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करना। अब बायोडाइवर्सिटी से हम क्या समझते हैं? बायोलॉजिकल जो हमारी डाइवर्सिटी है, यानी जितने लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी जितनी भी डाइवर्सिटी हो, चाहे प्लांट्स हों चाहे एनिमल्स हों, वो सारे हमारे बायोडाइवर्सिटी का हिस्सा हैं, जेनेटिक रिसोर्सेज भी। तो इस एक्ट के अंदर हमारे तीन टियर मैकेनिज्म बनाए गए थे रेगुलेट करने के लिए, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी को रेगुलेट करने के लिए तीन टियर मैकेनिज्म बनाया गया था, जिसमें सबसे ऊपर रखा गया था नेशनल लेवल बॉडी को, जिसको हमने नाम दिया नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी। ये नेशनल लेवल पर बनी थी। दूसरी हमारी थी स्टेट बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, जो कि स्टेट लेवल पे बनी थी। उसके बाद तीसरे नंबर पे हमारी बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमिटीज़ आ गई, जो लोकल लेवल पर कई सारी बननी थी। उसके बाद हमारा अगर हम बात कर लें इसी समय United Nation convention on biological diversity 1992, ये क्या है? एक internationally legally binding multilateral treaty है, ठीक है, लीगली बाइंडिंग है, ये चीज़ याद रखनी है। इसके तीन मेजर गोल्स थे। सबसे पहला क्या कि हमें बायो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसका हमें कंजर्वेशन करना है। उसके बाद जो सस्टेन, जो जितने भी उसके कंपोनेंट हैं हमारे बायोडाइवर्सिटी के, उन सब का हमें सस्टेनेबल यूज़ करना है, ठीक है। इस तरीके से यूज़ करना है कि आगे आने वाली जनरेशन के लिए भी वो बच सके, इस तरीके से सस्टेनेबल यूज़ करना है। तीसरा क्या है, अगर किसी जेनेटिक रिसोर्सेज का यूज़ करके हमें बेनिफिट मिल रहा है तो उसकी फेयर और इक्विटेबल शेयरिंग हो, जिस जिसका उस बेनिफिट में हक है हम उसको फेयरली वो बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे हैं, ये इंश्योर करना। तो ये तीन गोल थे हमारे United Nation Convention on Biological Diversity के, जो कि कन्वेंशन आया था 1992 में। इसके अब तीन प्रोटोकॉल्स किए गए, ठीक है। प्रोटोकॉल मतलब जो भी मतलब हमारे एम्स हैं उसको पूरा करने के लिए एक प्रोटोकॉल बने थे। सबसे पहला देखिए नगोया प्रोटोकॉल है ऑन बेनिफिट शेयरिंग, ठीक है। बेनिफिट कैसे शेयर होगा इसको लेके नगोया प्रोटोकॉल। कार्टिग्ना प्रोटोकॉल हमारा बायोसेफ्टी को लेकर था। बायोसेफ्टी क्या है कि हम अगर जेनेटिक रिसोर्सेज में कुछ बदलाव कर रहे हैं, ठीक है, जैसे जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर रहे हैं या कुछ, तो उसका सेफ्टी क्राइटेरिया क्या होगा, क्या उसके इफेक्ट्स होंगे हमारे environment पे, तो ये सारी चीज़ें आ गई इसमें। फिर हमारा Nagoya Kuala Lumpur supplementary protocol on liability था। ये तीनों प्रोटोकॉल थे और इंडिया ने ये तीनों ही प्रोटोकॉल को रेटिफाई किया है। अब अगर इसके कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की बात कर लें जो सबमिट होता है तो वो एवरी टू इयर्स पे होता है। अब ये बात कर लेते हैं, हमने बेसिक सारी समझ ली है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट के भी, कन्वेंशन के भी। अब हम देखेंगे कि ये जो बिल लाया गया है, जो अब जो कि अब एक्ट बन चुका है, अब इसके अंदर क्या-क्या अमेंडमेंट किए गए हैं। तो मेनली जो अमेंडमेंट किए गए हैं वो रिसर्च वगैरह स्टडीज़ को लेकर उसको बढ़ावा देने के लिए ही ये अमेंडमेंट किए गए हैं, ऐसा हमारी जो पार्लियामेंट है उसने ये कहा है, ठीक है। जो गवर्नमेंट है हमारी जो अमेंडमेंट लेकर आए हैं, तो उनका मुख्य उद्देश्य क्या था, रिसर्च को बढ़ावा देना। अब इसमें क्या किया गया है, बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को अगर हम एक्सेस करना चाह रहे हैं किसी कमर्शियल यूटिलाइजेशन के लिए, कमर्शियली यूज़ करने के लिए, तो पहले क्या था, हमें स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड जो होते थे उनसे हमें इन पहले उनको सूचना देनी पड़ती थी, लेकिन अब ये क्या है, प्रायर इंटीमेशन की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोगों को एग्जेम्प्ट किया गया है। किनको किनको एग्जेम्प्ट किया गया है, आयुष रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर्स, ऐसे जितने भी प्रैक्टिशनर्स हैं जो आयुष रजिस्टर्ड हैं, या फिर local people and communities of the area, ठीक है, तो इनको एग्जेम्प्ट किया गया है। उसके बाद हम अगर किसी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज से रिलेटेड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स ले रहे हैं, ठीक है, तो हमें एनबीए को इन्फॉर्म करना होगा, अप्रूवल लेना होगा नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी का, जब एक्चुअल ग्रांट हो रहा होगा उस आईपीआर का, उसके पहले। पहले क्या था सिचुएशन कि अब हम जब अप्लाई कर रहे होते थे आईपीआर के लिए तभी हमें ये अप्रूवल लेना होता था, लेकिन अब जब एक्चुअली में ग्रांट किया जाएगा उसके पहले हमें लेना होगा।
फिर उसके बाद इसमें क्लॉज था हमारे बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 में कि बेनिफिट शेयरिंग करनी होगी हमें लोकल कम्युनिटीज़ के साथ। तो अब इसमें से जो कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज वाले लोग हैं, यूज़र्स हैं, उनको अब एग्जेम्प्ट कर दिया गया, उनको ज़रूरत नहीं है बेनिफिट शेयरिंग करने की। लेकिन आ, हाँ, पहले वाले एक्ट में क्या था, users of biological resources and associated knowledge to share benefits with local communities, ये हमने डिस्कस कर लिया है। अब क्या है, कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज वाले यूज़र्स को एग्जेम्प्ट किया गया है, लेकिन इस बिल का इशू ये है कि कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं इसको क्लैरिफाई नहीं किया गया है। फिर उसके बाद बिल में कई सारे ऐसे ऑफेंसेस हैं जिनको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, यानी कि अब वो इलीगल नहीं है, सिर्फ उनमें कुछ सिविल फ़ाइन वगैरह लगाए गए हैं। जैसे अगर कोई आपने ऑफेंस किया है तो पनिशेबल है with a penalty between rupees one lakh and fifty lakh. अगर कंटिन्यूड कॉन्ट्रावेंशन होता है तो वन करोड़ तक का आप फ़ाइन लगा सकते हैं, पेनाल्टी लग सकती है। पहले क्या था, ये पनिशेबल थे अप टू फाइव ईयर्स या फिर फ़ाइन या फिर दोनों, ठीक है। तो पहले ये था, अब इसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया है। अब हम नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी की बात कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से मेंबर्स हैं। एक चेयरपर्सन को रखा गया है, सिक्सटीन एक्स ऑफिशियो मेंबर्स को रखा गया है जो कि मिनिस्ट्रीज़ को रिप्रेजेंट करेंगे। फोर रिप्रेजेंटेटिव हमारे स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के होंगे, फाइव नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होंगे स्पेशलिस्ट में से, एक मेंबर सेक्रेटरी होगा जो कि chief coordinating officer of NBA होगा, ठीक है। मेंबर सेक्रेटरी किसे रखेंगे हम, जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी का चीफ कोऑर्डिनेटिंग ऑफिसर है उसे। ये मेंबर्स हो गए। पहले कि क्या थी इसकी composition, ten ex officio members थे, फाइव नॉन ऑफिशियल मेंबर थे स्पेशलिस्ट में से, तो अब ये चेंज किया गया है। तो ये हमारा इम्पॉर्टेंट है ये एक्ट क्योंकि अब ये पास हो गया है। अब दूसरी न्यूज़ पे आ जाते हैं। दूसरी क्या है, स्टेटस ऑफ टाइगर रिपोर्ट है जो कि रिलीज़ की गई है। पूरा इसको कहते हैं status of tigers co predators and prey in India 2022 report, ठीक है। अब इसको रिलीज़ किसने किया है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। मैंने इस पीडीएफ में कई सारे शॉर्ट टर्म का यूज़ किया है, तो आप लोग ज़रा इस पर ध्यान दें। जैसे कि यहाँ पे ये नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है। अब इसने फाइंडिंग्स क्या की हैं, अभी इंडिया में 53 टाइगर रिजर्व हैं, तो ये 53 टाइगर रिजर्व जो है वो इंडिया का 2.3% लैंड एरिया कवर कर रहे हैं। फिर इंडिया के पास जो है वो वर्ल्ड के टाइगर पॉपुलेशन का 75% टाइगर्स इंडिया में है। उसके बाद 35% ऑफ टाइगर रिजर्व जो है उनको अर्जेंटली इन्हांस्ड प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। फिर उसके बाद एवरेज नंबर ऑफ टाइगर्स की बात करें तो 2018 में हमारे 2967 थे, जो कि अब बढ़ के हमारे 3682 पे आ गए हैं।
टॉप स्टेट्स की बात करें टाइगर को लेकर कि कहाँ पे सबसे हाईएस्ट टाइगर है, तो सबसे पहले एमपी हमारा आता है, उसके बाद कर्नाटका आता है, फिर उत्तराखंड आता है। अब टॉप अगर टाइगर रिजर्व की बात करें जहाँ पे टाइगर की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है टाइगर रिजर्व में, तो हमारे सबसे पहले आ जाता है जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व जो कि उत्तराखंड में है, फिर हमारा बांदीपुर जो कि कर्नाटका में है, फिर नागरहोल भी कर्नाटका में, फिर बांधवगढ़ एमपी में और दुधवा यूपी में। ये टॉप फाइव टाइगर रिजर्व हैं। फिर स्टेट्स की बात करें जो सबसे बॉटम में है टाइगर पॉपुलेशन को लेके, तो नागालैंड जहाँ पे हमारे एक भी टाइगर नहीं है, फिर मिजोरम यहाँ पे भी नहीं है, और फिर झारखंड जहाँ पे सिर्फ एक टाइगर पाया गया। अब ऐसे टाइगर रिजर्व जहाँ पे भी एक भी टाइगर नहीं पाया गया, यहाँ हमने स्टेट्स की बात की, यहाँ टाइगर रिजर्व की बात करें जहाँ पे एक भी टाइगर नहीं था, तो दम्पा जो कि मिजोरम में है, कामलांग अरुणाचल प्रदेश में, और कावल हमारा तेलंगाना में, सतकोशिया उड़ीसा में, और सह्याद्री महाराष्ट्र में। तो ये न्यूज़ भी इम्पोर्टेंट है, साथ ही साथ यहाँ पे जो टाइगर रिजर्व के नाम दिए गए हैं कौन से स्टेट में है, ये भी हमारे लिए इक्वली इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब हम बात कर लेते हैं एक दूसरी रिपोर्ट है टाइगर से ही रिलेटेड, मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम एम ई ई कहते हैं। ये रिपोर्ट हमारी इसकी ये फिफ्थ साइकिल रिपोर्ट है जो कि टाइगर रिजर्व्स को असेस करती है। ठीक है, ये हमारा 2006 में स्टार्ट किया गया था मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन। इसमें मेन हमारा ऑब्जेक्टिव था टाइगर रिजर्व को असेस करना, क्या कमियां हैं, क्या कहाँ पे सुधार लाना है, क्या चीज़ कैसे हो रही है, इसको स्टडी करने के लिए। कंडक्ट कौन कराता है ये survey? National Tiger Conservation Authority in collaboration with Wildlife Institute of India. इस बार जो है इस सर्वे में 51 टाइगर रिजर्व का इवैल्यूएशन कराया गया, क्योंकि अभी जो न्यू फॉर्म हुए थे दो, रानीपुर टाइगर रिजर्व और एक कोई और था, उनको इसमें अभी शामिल नहीं किया गया है। अब इसकी बात करें तो जो सबसे बेस्ट मेंटेन टाइगर रिजर्व इसमें पाया गया वो कौन सा है? पेरियार टाइगर रिजर्व जो कि केरला में है। उसके बाद अगर ओवरऑल मीन हम एम ई ई स्कोर की बात करें तो ये इंक्रीज़ हुआ है फ्रॉम 65% जो सेकेंड साइकिल हुई थी 2010 में, तो अभी ये क्या कितना हो गया 78%। ठीक है, 2010 में जब सेकेंड साइकिल हुई थी तो 65% ओवरऑल स्कोर था, अब ये 78% हो गया है, तो इम्प्रूवमेंट आई है। फिर 12 टाइगर रिजर्व ऐसे हैं जिनको एक्सीलेंट कैटेगरी में रखा गया है। और पुअर कैटेगरी की बात करें, कई सारी कैटेगरीज में टाइगर रिजर्व को बांटा गया है इसमें, उसके हिसाब से, स्कोरिंग के हिसाब से, तो कोई भी ऐसा टाइगर रिजर्व इंडिया का नहीं है जिसको पुअर कैटेगरी में रखा गया हो। तो ये हमारी ये रिपोर्ट हो गई।
दूसरी छोटी सी रिपोर्ट है कि प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट को मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद प्रोजेक्ट टाइगर और एलिफेंट डिवीजन भी बनाया गया है इसी मर्जर के बाद, जो कि ministry of environment forest and climate change के अंडर में ही बनवाए बनाया गया है। और क्यों ये ऐसा किया गया मर्ज? ताकि जो भी फंडिंग आ रही है दोनों प्रोजेक्ट के लिए उसको रेशनलाइज किया जा सके, इस वजह से मर्जर किया गया। अब एक और बेहद इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ जाती है हमारी, एक और अमेंडमेंट हुआ है किसमें? फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट में। किसके through? Forest conservation amendment bill 2023। ये भी हमारा जुलाई में दोनों हाउसेज से पास हुआ था, लेकिन अब अगस्त में इसको प्रेसिडेंशियल असेंट भी मिल चुका है। ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 को अमेंड करता है। न्यू नेम इसको दिया गया है वन संरक्षण एवं संवर्धन अधिनियम 1980, ठीक है। इसी को इंग्लिश में forest conservation and augmentation act 1980 नाम दिया गया है। फॉरेस्ट की बात करें तो ये कंकरेंट लिस्ट में आता है, तो इसीलिए इस पर स्टेट और सेंट्रल दोनों गवर्नमेंट ही लॉ बना सकते हैं। अब अमेंड किया किया गया है, अमेंडमेंट क्या किए गए हैं उस पर नज़र डाल लेते हैं। तो इंडिया के जो अभी एनडीसीज हैं, यानी नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, या फिर अदर जो नेशनल टारगेट्स हैं, पंचामृत टारगेट हो गए, इन सबको भी इसमें इंक्लूड किया गया है अब, ठीक है। एक प्रियम्बल जैसा फॉर्म किया गया है जिसमें इन सारे टारगेट्स को भी जगह दी गई है, उनके बारे में डिस्कस किया गया है। कवरेज की बात करें तो इसमें ना आ, हमारे पहले जो एक्ट था उसमें कौन सा लैंड हम फॉरेस्ट लैंड कंसिडर करेंगे, तो उसको लेके थोड़ी कंफ्यूजन थी, क्योंकि टी एन गोदावर्मन केस भी हम देखेंगे जो सुप्रीम कोर्ट में आया था, तो थोड़ी कंफ्यूजन थी। अब उसको क्लैरिफाई किया गया है कि इसमें कौन कौन से फॉरेस्ट लैंड को इंक्लूड किया गया है। तो कवरेज क्या है? लैंड डिक्लेयर्ड या notified as a forest under Indian forest act 1927 and other laws. तो वो सारे लैंड जिनको फॉरेस्ट हमने डिक्लेयर या नोटिफाई किया गया किया है इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 के तहत, और साथ ही साथ अदर जो रिलेटेड लॉज हैं जिनमें भी हम किसी लैंड को फॉरेस्ट नोटिफाई कर रहे हैं, तो वो सारे लैंड हमारे इस एक्ट के अंदर कवर होंगे। साथ ही साथ ऐसे लैंड जो कि रिकॉर्डेड हैं as a in government record as forest as और ऑन आफ्टर 1980, ठीक है, 1980 से या फिर उसके बाद जितने भी लैंड जो रिकॉर्ड किए गए हैं गवर्नमेंट रिकॉर्ड में एज अ फॉरेस्ट, उन सबको भी इंक्लूड किया जाएगा, including records of revenue department, forest department etcetera, ठीक है। जितने भी मतलब गवर्नमेंट्स के जो रिकॉर्ड है जिनमें किसी भी लैंड को फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया है 1980 में या फिर उसके बाद, तो उन सबको भी हम इंक्लूड कर रहे हैं। लेकिन इसमें हम उन लैंड को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं जो कि ऑफिशियली चेंज हो चुके हैं फॉरेस्ट यूज़ से नॉन फॉरेस्ट यूज़ में ऑन या बिफोर 1996। तो 1996 के पहले के जितने भी लैंड जो पहले से ही नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए यूज़ हो गए, अब वो हो गए, अब इनको इंक्लूड नहीं किया जाएगा।
कुछ लैंड को एग्जेम्प्ट भी किया गया है, ठीक है। कुछ चीज़ें होती हैं जिस आ, मतलब फॉरेस्ट कंजर्वेशन को लेके हम कई चीज़ों में रोक लगाते हैं, तो उन सारी रेस्ट्रिक्शन से कुछ लैंड को एग्जेम्प्ट भी किया गया है। कुछ एक्टिविटीज़ को भी एक्सक्लूड किया गया है from the definition of non forest purpose, ठीक है। नॉन फॉरेस्ट, अब अगर हम ये सारी एक्टिविटीज़ करते हैं तो ये नॉन फॉरेस्ट एक्ट पर्पस में नहीं कहलाएगी, ठीक है। इस तो इनको मतलब ज़्यादा मतलब छूट देने के लिए, बढ़ावा देने के लिए इन सारी एक्टिविटीज़ को ये मेनली किया गया है। कौन कौन सी है? Establishment of zoos and safaris under wild life protection act 1972, ठीक है। अगर हम ज़ू या सफारी बना रहे हैं इस एक्ट के तहत तो वो भी एक्सक्लूड होगा, एक्सेप्ट इन प्रोटेक्टेड एरियाज। अब प्रोटेक्टेड एरियाज में जाकर बनाएंगे तब ये लागू नहीं होगा, वैसे ये चीज़ लागू होगी। फिर इको टूरिज्म फैसिलिटीज़ अगर हम क्रिएट कर रहे हैं तो वो एक्टिविटी। सिल्वी कल्चरल ऑपरेशन यानी सिल्क से रिलेटेड, सिल्क वॉर्मिंग जो वॉर्म्स होते हैं उनकी रियरिंग से रिलेटेड कुछ ऑपरेशन कर रहे हैं तो वो भी नहीं होगा। फिर any other purposes specified by the central government, ठीक है। तो अब इसमें कोई भी पर्पस जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेसिफाई कर दे, तो मेनली सेंट्रल गवर्नमेंट का इसमें बहुत बड़ा रोल हमें सामने दिखाई देता है कि उसके पास काफ़ी पावर है कि वो कौन से लैंड को या कौन सी एक्टिविटी को इंक्लूड करना चाह रहा है, कौन सा नहीं। तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर को बढ़ाया गया है। अब क्या है, स्टेट गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी before assigning forest land by way of lease और अदरवाइज टू गवर्नमेंट एंटिटीज। मतलब अगर फॉरेस्ट लैंड है उसको किराए पे या किसी और गवर्नमेंट एंटिटीज़ को देना है अगर स्टेट गवर्नमेंट को, तो उसको पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल लेनी पड़ेगी। अर्लियर जो अप्रूवल जो थी पहले वो सिर्फ प्राइवेट एंटिटीज़ को अगर हम लैंड दे रहे हैं लीज पे तो लेनी पड़ती थी, लेकिन अब क्या जोड़ा गया है कि गवर्नमेंट एंटिटीज़ को भी देंगे तो भी हमें अप्रूवल लेनी पड़ेगी। अब सेंट्रल गवर्नमेंट की कुछ स्पेसिफिक पावर्स भी बताई गई हैं। क्या अब कोई भी सर्वे जैसे हो रहा है तो उसकी term and condition for treating any survey as non forest purpose, क्या ऐसी टर्म एंड कंडीशन है कि जो सर्वे को नॉन फॉरेस्ट पर्पस की तरह ट्रीट करें, वो सारी बताने का भी काम हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया गया है। सर्वे कुछ भी हो सकता है। उसके बाद provide term and conditions for exempted land including planting trees to compensate felling of trees, ठीक है। अब एग्जेम्प्टेड जो लैंड है उनको, उनके लिए भी टर्म एंड कंडीशन ये सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी बताएगी, ठीक है। अब अगर हम जैसे ट्रीज़ को फेल करना हमें किसी काम के लिए ज़रूरत पड़ गई, अब उसके कंपनसेट करने के लिए हम किसी और जगह अगर ट्रीज़ लगा रहे हैं तो उसकी भी term and condition central government तय करेगी। They can issue directions to any government authority और organisation for implementation of the act. तो पावर है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कि किसी भी गवर्नमेंट अथॉरिटी को या ऑर्गेनाइजेशन को ये डायरेक्शन इशू कर सकती हैं इस एक्ट के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर।
अब हम, हमने बात की थी ऊपर कि कुछ लैंड को एग्जेम्प्ट किया गया है इस एक्ट के अंदर, वो लैंड कौन कौन से हैं ये देख लेते हैं। जहाँ पे फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट लागू नहीं होगा या हटा सकते हैं, हम उसमें छूट ले सकते हैं। ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट, यहाँ प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं, लैंड कार्ड के प्रोजेक्ट लिख लीजिएगा। ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट जो कि कनेक्टिविटी दे रहा है किसी हैबिटेशन को, या फिर रेल का काम चल रहा है या रोड साइड का काम चल रहा है, कोई एमनिटी डेवलप कर रहे हैं, तो वो प्रोजेक्ट हमारा एग्जेम्प्टेड होगा। लेकिन कितना एग्जेम्पशन देंगे हम, तो forest land up to 0.10 hectares along a rail line और public road maintain by the government, ठीक है, 0.10 हेक्टेयर्स तक के फॉरेस्ट लैंड को हम एग्जेम्पशन दे सकते हैं अलॉन्ग अ रेल लाइन और पब्लिक रोड। दूसरा क्या है, प्रोजेक्ट अगर हम कोई ऐसा डेवलप कर रहे हैं ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस या फिर नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड, तो यहाँ पर हम forest land within 100 kilometres of international borders और लाइन ऑफ कंट्रोल और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, तो 100 किलोमीटर्स तक का जो एरिया है इंटरनेशनल बाउंड्री से, वो हम वहाँ पे हम ये चीज़ कर सकते हैं। Construction of security related infrastructure, यहाँ पे कहाँ तक लागू होगा, forest land up to 10 hectares. फिर डिफेंस प्रोजेक्ट्स हो गए हमारे, पैरामिलिट्री कैंप्स हो गए या पब्लिक यूटिलिटी प्रोजेक्ट्स हो गए, इन सब में एग्जाम्पशन मिलेगा forest land up to 5 hectares in a left wing extremism affected area. तो ये सारी चीज़ें हमें याद रखनी है, कितना एग्जाम्पशन दिया गया, किस किस को एग्जाम्पशन दिया गया है, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स को और कितना एग्जाम्पशन दिया गया है। फिर हमने बात की थी कि इसमें क्लैरिफाई किया गया है कि कौन कौन से फॉरेस्ट की डेफिनेशन में आते हैं फॉरेस्ट लैंड, जिनको हम एक्ट के अंदर देखेंगे। तो इससे रिलेटेड एक केस था सुप्रीम कोर्ट में, टी एन गोदावर्मन केस, इसको भी देख लेते हैं। तो 1996 तक जो फॉरेस्ट राइट्स एक्ट था वो सिर्फ इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 के अंडर जितने भी फॉरेस्ट थे उस पर ही अप्लाई होता था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने डेफिनेशन ऑफ फॉरेस्ट को एक्सपैंड कर दिया, ठीक है, एक्सपैंड करके कहा कि अब ये ये जो लैंड है ये भी हमारी फॉरेस्ट की डेफिनेशन में आएँगे। कौन कौन से लैंड? ऐसे जितने भी लैंड जो कि रिकॉर्डेड हैं as forest in any government record irrespective of ownership, recognition and classification. तो मेनली जितने भी तरीके के लैंड हैं जो एज अ फॉरेस्ट किसी भी गवर्नमेंट रिकॉर्ड में दर्ज हैं तो वो सारे एरियाज आएँगे। फिर ऐसे जितना भी लैंड है और जितना भी एरिया है जो कि डिक्शनरी मीनिंग ऑफ फॉरेस्ट के अंदर आता है वो भी इंक्लूड करेंगे। फिर 1996 के ऑर्डर के बाद एक सुप्रीम कोर्ट की के मतलब ये जो जजमेंट आया था इसके बाद एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई थी। इस एक्सपर्ट कमेटी ने जितने भी एरियाज़ को फॉरेस्ट आइडेंटिफाई किया था वो सारे एरियाज़ भी आ जाएँगे हमारे फॉरेस्ट के अंदर। तो ये क्या है, हमारी सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो दी गई टी एन गोदावर्मन केस में जो फॉरेस्ट की डेफिनेशन थी या फॉरेस्ट में क्या क्या आएगा ये थी, ये सुप्रीम कोर्ट का था। अब इसको क्लैरिफाई कर दिया गया यहाँ पे। फिर नेक्स्ट न्यूज़ हमारी आ जाती है ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान। इसको आपने कई बार सुना होगा न्यूज़ में, द हिंदू न्यूज़पेपर में बहुत बार निकलता है। अ, ये क्या है, दिल्ली से रिलेटेड है, ठीक है, दिल्ली की एयर क्वालिटी से रिलेटेड है। इस न्यूज़ में ये है इसलिए है क्योंकि इसको अभी रिवाइज़ किया गया है और ये रिवीजन जो हुआ है वो फर्स्ट अक्टूबर 2023 से लागू भी हो चुका है। रिवाइज किसने किया है? सी ए क्यू एम ने, यानी commission for air quality management in N C R and adjoining areas. ठीक है, अब ये कमीशन जो है वो 2020 में फॉर्म किया गया था पहली बार और इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस 2021 में मिल गया था। अब ये ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान है क्या आखिर? तो जैसा कि मैंने बताया Pollution कंट्रोल मेजर्स हैं कुछ, एक इमरजेंसी रिस्पॉन्स मैकेनिज्म की तरह काम करता है और ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है एक, ठीक है। जैसे जैसे Pollution लेवल बढ़ता जाता है दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली की एयर क्वालिटी इंडेक्स लेवल जो है जैसे जैसे उसमें बढ़त होती जाती है वैसे वैसे स्टेप बाय स्टेप कुछ एक्शंस लिए जाते हैं Pollution को कंट्रोल करने के लिए। तो वही है हमारा ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान। पहली बार इसको जनवरी ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवनटीन में ministry of environment forest and climate change ने नोटिफाई किया था अंडर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986। पहले जो है इसको सिर्फ पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन के को मतलब बेस लेकर ही शुरू किया गया था, लेकिन अब अक्टूबर 2022 से ये एयर क्वालिटी इंडेक्स में जो एट पॉल्यूटेंट्स हैं उन सबको इसमें शामिल किया गया है। अब यहाँ मैं बता दूँ एयर क्वालिटी इंडेक्स में कौन-कौन से एट पॉल्यूटेंट्स आ जाते हैं। हमारा carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ozone, P M ten, P M two point five, lead और हमारा आ जाता है अमोनिया। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो ये आठ पॉल्यूटेंट हैं जो कि हमारे एयर क्वालिटी इंडेक्स का हिस्सा हैं। उसके बाद जो क्लासिफिकेशन है इसमें चार स्टेजेस में बांटा गया है, ठीक है। इन चार स्टेजेस के थ्रू ही हम अपना एक्शन प्लान बनाते हैं। देख लेते हैं, ये स्टेज है यहाँ पे Pollution लेवल का, एयर क्वालिटी इंडेक्स में कौन कौन सा लेवल कवर कर रहा है, फिर मेजर क्या लेने हैं। पहला स्टेज है हमारा पुअर का, जो कि 201 से 300 में अप्लाई होता है। तो यहाँ पे जो रेड में लिखा हुआ है ये अभी जो रिवीजन हुआ है, जो नई चीज़ें ऐड की गई हैं ये वो हैं, और ब्लू में जो पुरानी चीज़ें हैं वो हैं।
ठीक है, तो जब पहला हमें पहला स्टेज आता है तो क्या करना होता है हमें, एनजीटी या सुप्रीम कोर्ट यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल या फिर सुप्रीम का कोर्ट का जो ऑर्डर है किसको लेकर, जो ओवर एज्ड हो गए हैं व्हीकल या डीजल पेट्रोल व्हीकल, उनको लेकर जो भी ऑर्डर है उसको अप्लाई कीजिए। फिर इंश्योर कीजिए होटल, रेस्टोरेंट्स, ईटरीज, इन सब में क्लीन एनर्जी यूज़ हो रही हो। फिर अभी न्यू रिवीजन में सिटीज़न चार्टर को भी ऐड किया गया है कि सिटीजन्स के लिए एक चार्टर एक तरीके से ले आएँ कि उनको इनकरेज करें कि वो हाइब्रिड या फिर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को यूज़ करें। फिर ये भी डाला गया है कि 10 से 15 साल पुराने व्हीकल्स को ना यूज़ करें। ये सिटीजन्स को कोई ऐसा रूल मैंडेटरी नहीं किया गया है, लेकिन एक चार्टर दिया गया, बढ़ावा दिया गया है कि वो इस चीज़ को अडॉप्ट कर सकें। सेकेंड स्टेज आ, आ जाती है हमारी वेरी वेरी पुअर की, 301 से 400 होता है ए क्यू आई। उसके बाद डीजल सेट्स जो हैं इसमें एनसीआर में जितने भी सेक्टर्स में यूज़ हो रहे हैं तो उसका एक शेड्यूल बनाया जाता है कि कैसे हम इसका रेगुलेटेड ऑपरेशन कर सकें। अब क्या है, ensure focused and targeted action on predominant sectors contributing to adverse air quality in all identified hotspots in NCR। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई। फिर हमारा थर्ड आ जाता है सिवियर स्टेट, जो कि 401 से 450 है। इसमें क्या है, स्टेट गवर्नमेंट ऑफ एनसीआर या फिर government of national capital region of territory Delhi can impose strict restrictions on plying of BS third petrol and BS four diesel light motor vehicles. ठीक है, अब इसमें पावर दिया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट को या फिर गवर्नर को कि वो रेस्ट्रिक्शंस लगा सकें जो हमारे भारत स्टेज थर्ड और भारत स्टेज फोर्थ व्हीकल्स हैं उनको लेकर रेस्ट्रिक्शंस इसमें लगाया जा सकता है। न्यू एडिशन किया गया है कि अब स्टेट गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट गवर्नर के पास ये पावर है कि वो इस समय फिजिकल क्लासेस चलेंगी कि नहीं चलेंगी स्कूल्स में क्लास फिफ्थ तक की, ये डिसाइड कर सकते हैं। फिर फोर्थ हमारा फाइनल आ जाता है सीवियर प्लस स्टेज, जो कि 450 प्लस आपकी गई है ए क्यू आई। तो इसमें जो चीज़ें ऐड की गई हैं कि लाइट कमर्शियल व्हीकल जो हैं जो आउटसाइड ऑफ दिल्ली रजिस्टर्ड हैं other than E V C N G B S fourth diesel except those carrying essential services. तो ऐसी सारी व्हीकल्स जो कि ई वी नहीं है यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं है, सी एन जी नहीं है, उनको हम दिल्ली में आने से रोकेंगे। ठीक है, except those carrying essential services, जिसमें एसेंशियल सर्विसेज हैं, दवाइयाँ वगैरह हैं, इन सबको आने देंगे, बाकी सबको नहीं परमिट करेंगे। फिर फिजिकल क्लासेस हम बंद कर देंगे क्लास सिक्स से लेके क्लास आ, मतलब पहले ही, इसके पहले तो हमने क्लास फिफ्थ तक का बंद कर दिया, अब उसके आगे का सिक्स से लेके नाइन, फिर इलेवेंथ सबको डिसकंटिन्यू कर देंगे और ऑनलाइन मोड में क्लास लेंगे। और इस इससे रिलेटेड जो भी डिसीजन होगा वो वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट या फिर गवर्नर डिसाइड करेंगे।
तो ये एक्ट भी हमारा, ये न्यूज़ भी हमारी इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर एक छोटी सी न्यूज़ है, चेन्नई हाई लेवल प्रिंसिपल्स। सिर्फ ये याद रखना है कि ये चेन्नई हाई लेवल प्रिंसिपल्स हैं क्या। ये क्या है कि एक सेट ऑफ प्रिंसिपल है for a sustainable and resilient blue economy. Blue economy को लेकर एक प्रिंसिपल बनाए गए हैं। तो जी ट्वेंटी की फाइनल मीटिंग होने से पहले भी कई सारी मिनिस्टेरियल मीटिंग्स हुई थी या मतलब हाई लेवल मीटिंग्स हुई थी, तो उसी में से एक में चेन्नई हाई लेवल प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट किया गया। ब्लू इकोनॉमी क्या है? ऐसी जितनी भी रिसोर्सेज हैं, जितनी भी इकोनॉमी जो कि हमारी ओशंस या वाटर से रिलेटेड हैं, वो सारी हमारी ब्लू इकोनॉमी के अंदर आती हैं। जैसे क्या रिन्यूएबल एनर्जी हो गई, फिशरीज़ हो गई, टूरिज़्म हो गया, मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट हो गया, वेस्ट मैनेजमेंट हो गया, ये सारी हमारी ब्लू इकोनॉमी के अंदर आती है। फिर है हमारी resource efficiency circular economy industry coalition. ये कॉलिशन बनाया गया है, ये भी जी ट्वेंटी की fourth environment and climate sustainability working group meeting के दौरान ये कॉलिशन फॉर्म हुआ। ये एक इंडस्ट्री ड्रिवन इनिशिएटिव है, मतलब इसमें इंडस्ट्री से जो रिलेटेड कंपनियां हैं वो सारी शामिल हैं। फाउंडिंग मेंबर्स भी इसकी थर्टी नाइन कंपनीज हैं, जो कि हेडक्वार्टर्स हैं इलेवन कंट्रीज़ में, यानी इलेवन कंट्रीज़ की थर्टी नाइन कंपनीज ने मिलकर ये कॉलिशन बनाया है। मेन क्या है कि इनको एक्सेलरेट करना है implementation of twenty thirty agenda for sustainable development, climate goals under Paris agreement, goals and targets under Kunming Montreal global biodiversity framework, Kigali amendment, resource efficiency dialogue road map and other relevant international goals. तो मेन इनका ये है ऑब्जेक्टिव, इन सारे गोल्स को इम्प्लीमेंट करना। नेक्स्ट है strategy on the reduction of green house gas emissions from ships. एक स्ट्रैटेजी है कि कैसे हम शिप से जो ग्रीन हाउस गैस एमिट हो रही है उसको रिड्यूस कर पाएँ। तो ये स्ट्रैटेजी हमारी इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने अडॉप्ट कर ली है। अब अगर बात करें, अब प्रॉब्लम है तभी तो इसका हम सोल्यूशन निकालने की कोशिश करें, तो, तो शिपिंग इंडस्ट्री जो है उससे जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन हो रहा है वो 2.89% है of the total anthropogenic emission, यानी मानव जितना भी उत्सर्जन कर रहा है ग्रीन हाउस गैसेस का, उसमें का 2.89% हिस्सा जो है वो हमारी शिपिंग इंडस्ट्री कंट्रीब्यूट करती है। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग स्कीम। ये क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने नोटिफाई किया है ये स्कीम। मिनिस्ट्री ऑफ पावर याद रखेंगे किसने नोटिफाई किया है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने। पहली जो इसको अनाउंसमेंट की गई थी वो एनर्जी कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल 2022 में आया था, उसके तहत जो है वो अनाउंस किया गया था। किसको अमेंड कर रही थी ये बिल, एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 को।
फीचर्स की बात करें, अच्छा कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग से क्या समझते हैं? इंटरनेशनल लेवल पे भी हमने सुना है कार्बन क्रेडिट क्या होता है कि अगर हम एनवायरमेंटली सस्टेनेबल कोई वर्क करते हैं तो उसके हमें क्रेडिट मिल जाते हैं, या फिर हमने environment में से कार्बन को कैप्चर किया, कार्बन की कमी की अगर हमने environment में, तो उसको एज अ क्रेडिट फॉर्म में हमें दे दिया जाता है। फिर वो क्रेडिट जो होता है वो हम यूज़ कर सकते हैं आगे के लिए। मतलब अगर हमें आ, कोई ऐसा काम करना है जैसे जिसमें कार्बन का बहुत ज़्यादा एमिशन हो रहा हो, तो वो क्रेडिट होता है हमारे पास। अगर उसमें लिमिट दी गई है कि आप इतना उत्सर्जन कर सकते हैं कार्बन का, तो उन क्रेडिट्स का यूज़ करके हम उसमें कर सकते हैं। या फिर हम ये कर सकते हैं कि इनको ट्रेड कर सकते हैं। मान लिया किसी कंपनी के ऊपर ये रोक है कि आप एक्स मिलियन टन का ही कार्बन उत्सर्जन कर सकते हैं, लेकिन ये एक्स से इसको ज़्यादा की ज़रूरत है, ठीक है, तो अब ये क्या कर सकती है, किसी कंपनी बी के पास अगर एक्स्ट्रा कार्बन क्रेडिट पड़े हुए हैं तो ये बी कंपनी ए कंपनी को बेच सकती है, ठीक है, क्योंकि इसके पास एक्स्ट्रा है, इसके पास कमी है। तो इस तरीके से ट्रेडेबल कुछ हो जाएगा जिससे आ, मतलब हम रेगुलेट कर सकते हैं, डीकार्बनाइज कर सकते हैं। इसके डीकार्बनाइज करने के लिए ही ये स्कीम लाई गई है। इसके फीचर्स क्या हैं? नेशनल स्टीयरिंग कमेटी या Indian carbon market governing board बनाया जाएगा, जिसको हेड कौन करेगा? पावर और environment सेक्रेटरीज, ठीक है, पावर और environment मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरीज हैं वो इसको हेड करेंगे। कार्बन मार्केट का जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी होगा, यानी कि बीई। फिर जितनी भी ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ हैं उनको रेगुलेट कौन करेगा? सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन, ये याद रखना है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bureau of energy efficiency. Regulate कौन करेगा? Central electricity regulatory commission. और रजिस्ट्री ऑफ आईसीएम क्या है? कार्बन मार्केट की रजिस्ट्री कौन होगा? Grid controller of India. तो ये चीज़ें हमें याद रखनी है। फिर एक प्लेट्यू था, कास प्लेट्यू, जो कि न्यूज़ में था। ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र के सतारा डिस्ट्रिक्ट में है और वेस्टर्न घाट का जो बायोस्फीयर है उसके अंडर में ही आता है। इसको वैली ऑफ फ्लावर्स भी कहते हैं। अब valley of flowers Chamoli district जो उत्तराखंड में है वो अलग है, ये यहाँ का है महाराष्ट्र का। इसका नाम जो है वो डिराइव्ड किया गया है कासा ट्री, जो कि रुद्राक्ष जो हम देखते हैं उसकी ट्री का ही एक फैमिली है, उसमें ही कास, कासा ट्री भी आता है। न्यूज़ में था, बस इतना याद रखना है। फिर ढाला क्रेटर न्यूज़ में था हमारा। क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि अभी एक स्टडी की गई जिसमें पाया गया कि ये जो क्रेटर है ये कैसे फॉर्म हुआ है। एक यूरेलाइट क्लास का मीटियोराइट है, उसके कोलिजन से ढाला क्रेटर फॉर्म हुआ है, ये स्टडी में शो किया गया है। ये क्रेटर जो है हमारा वो मध्य प्रदेश में है, एशिया का लार्जेस्ट है और वर्ल्ड का सेवेंथ लार्जेस्ट इम्पैक्ट क्रेटर है, यानी किसी मीटियोराइट के इम्पैक्ट की वजह से ये क्रेटर फॉर्म हुआ है। इंडिया में की बात करें तो इंडिया में थ्री क्रेटर्स हैं। सबसे पहला तो ये ढाल क्रेटर ही है, ढाला क्रेटर। दूसरा रामगढ़ क्रेटर है जो कि राजस्थान में है। तीसरा लोनार है, जहाँ पे लोनार लेक भी बना है उस क्रेटर में, वो महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है हमारा शेल्फ क्लाउड। शेल्फ क्लाउड का फॉर्मेशन जुलाई के महीने में उत्तराखंड में विटनेस किया गया। इसको हम आर्कस क्लाउड भी बोलते हैं, ठीक है। ये पावरफुल स्टॉर्म सिस्टम से एसोसिएटेड होते हैं, ठीक है। काफ़ी आंधी तूफान से एसोसिएटेड किया जाता है और काफ़ी इंटेंस रेन ये कॉज करते हैं। कैसे फॉर्म होता है ये? क्यूमुलोनिम्बस जो क्लाउड्स होते हैं उनका इसमें हाथ होता है। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स जो होते हैं वहाँ से बहुत ठंडी हवा, कोल्ड डाउनड्राफ्ट जो है वो नीचे ग्राउंड की तरफ आता है। जैसे कोल्ड एयर नीचे आएगा, स्प्रेड करेगा ग्राउंड के अलोंग, तो वैसे ही वहाँ पे जो वार्म मॉइस्ट एयर होगी वो ऊपर की तरफ जाएगी। जैसे ही वार्म मॉइस्ट एयर राइज करेगी तो वाटर वेपर कंडेंस हो जाएंगे, एक शेल्फ क्लाउड टाइप का पैटर्न, जैसे इस तरीके से शेल्फ ऊपर बन गई, इस तरीके का आसमान में हमें पैटर्न देखने को मिलेगा। तो ये न्यूज़ थी। उसके बाद होलोबायोन्ट्स एक टर्म यूज़ आया है न्यूज़ में। ये टर्म क्या डिस्क्राइब करता है? Host and all its microbes living as a unit in symbiosis. Simplest term में बात करें तो एक ह्यूमन है, इस ह्यूमन के अंदर जो है सिर्फ ह्यूमन ही नहीं है, उसके सिर्फ ये एक लाइफ सिस्टम है पूरा का पूरा। हमारे बॉडी के अंदर ही कई सारे माइक्रोब्स भी रह रहे हैं, गुड भी बैड भी। तो एक ह्यूमन है जिसको होस्ट कह रहे हैं, होस्ट किसे कर रहा है? मिलियंस ऑफ माइक्रोब्स को। तो होस्ट प्लस माइक्रोब्स, इनका जो सिम्बायोसिस है एक दूसरे के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में है, जिसमें म्यूचुअल क्या हो रहा है, बेनिफिट हो रहा है। तो ऐसे पूरे होस्ट प्लस माइक्रोब्स को क्या कहेंगे? होलोबायोन्ट्स। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल ये भी ठीक है कि लेग्यूम्स जो होते हैं हमारे प्लांट, उनके रूट्स में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, तो दोनों क्या होते हैं, एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में होते हैं। तो इन दोनों को हम एक साथ क्या बोलेंगे? होलोबायोन्ट। नेक्स्ट हमारा है साल सोलह अपोजिटिफोलिया डेस्फोंटानिया। ये क्या है? एक न्यू स्पीशीज डिस्कवर हुई है, एमरेंथीसिया फैमिली की है, पर एनुअल श्रब है जो कि saline arid to semi arid environment में ये होता है और गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में ये पाया जाता है। अब ये खास क्यों है? क्योंकि जो सॉल्टी जूस है जो इसकी लीफ में स्टोर होता है, इस जीनस के ट्रीज में जो स्टोर होता है वो सोप्स बनाने में हमारे यूज़ में आता है। नेक्स्ट है हमारा बाहुबली कैटल फेंस। अब क्या है, इसका प्लान बन प्लान हो रहा है कि इसको हम हाईवेज़ के अलोंग जो है वो इस्टेब्लिश करेंगे इस फेंस को। Ministry of road transport and highways ये प्लान कर रहा है कि हाईवेज़ के अलोंग हम ये फेंस को क्रिएट करेंगे। ये फेंस खास इसलिए है क्योंकि इसको बैम्बू से बनाया जाता है। बैम्बू को हम क्रियोजोट ऑयल होता है उससे ट्रीट करते हैं, फिर इसके ऊपर हाई डेंसिटी पॉलीथाइलिन की कोटिंग कर देते हैं। तो इससे हम ये फेंस क्रिएट करते हैं और ये स्टील का एक अच्छा ऑल्टरनेटिव है, स्ट्रॉन्गर ऑल्टरनेटिव है, इसलिए हम यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा क्रिप्टोबायोसिस। क्रिप्टोबायोसिस एक ऐसी स्टेट होती है जिसको हम स्टेट ऑफ टेम्पररी डेथ भी कह सकते हैं। ये एक ऐसी स्टेट है जहाँ पे ऑर्गेनिज्म जो है वो लाइफ के जितने भी साइंस हैं उसका कोई भी उसमें नामो निशान नहीं होता है, लेकिन जो ऑर्गेनिज्म है वो अभी भी ज़िंदा होता है। तो बिना पानी बिना ऑक्सीजन के ऑर्गेनिज्म ज़िंदा रह सकता है क्रिप्टोबायोसिस की स्टेज में। नेक्स्ट है हमारा गैम्बूसिया एफिनिस, जिसको जी एफिनिस भी कहते हैं। ये एक फ़िश की स्पीशीज़ है जिसको आंध्र प्रदेश ने अपने वाटर बॉडीज़ में रिलीज़ किया है ताकि मॉस्किटो बॉर्न डिजीज़ से छुटकारा मिल सके, क्योंकि ये इनके लार्वा को कंजम मतलब खा जाती है ये फ़िश। साउथ ईस्टर्न यूएस जो है वो ये फ़िश जो है वहाँ की नेटिव है और इंडिया में इसको इन्वेजिव स्पीशीज़ की तरह लिस्ट किया गया है। लास्ट है हमारा टॉपिक हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी का। हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी हमने कई सारी रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी पढ़ी है, ये एक न्यू कॉन्सेप्ट उभर के सामने आया है। आ, हमारी मैसेचुसेट्स एमहर्स्ट यूनिवर्सिटी, सॉरी प्रोनाउंसिएशन अगर गलत हो तो, तो यहाँ पर ये माइलस्टोन अचीव किया गया है रिन्यूएबल एनर्जी में, जिसमें हमने पावर ऑफ हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी को हार्नेस किया गया है। अब ये हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी का जो कॉन्सेप्ट है उसे पहली बार एक्सप्लोर किया गया था। हम जो फिजिसिस्ट थे निकोला टेस्ला, उन्होंने ये एक्सप्लोर किया था कॉन्सेप्ट। इसमें हम क्या करते हैं, ह्यूमिड जो एयर होती है, ह्यूमिड एयर होती है, मॉइस्चर वाली एयर, उसमें से हम इलेक्ट्रिसिटी को हार्नेस करते हैं। इस चीज़ को हार्नेस करने के लिए एक स्मॉल टाइनी डिवाइस का यूज़ किया जाता है जिसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं और थिन लेयर ऑफ मटेरियल होता है फिल्ड विथ नैनोपोर्स। तो ये एक पूरा डिवाइस होता है जिससे कि हम ह्यूमिड एयर में से इलेक्ट्रिसिटी को हार्नेस कर सकते हैं और इस इलेक्ट्रिसिटी को हम क्या टर्म देते हैं, हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी। तो ये जितनी भी न्यूज़ थी ये जुलाई के महीने की थी और सारे एग्जाम्स के लिए बहुत यूज़फुल हैं और आई होप आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और भी चैनल पे जाके और भी आप प्लेलिस्ट में वीडियोस देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नए लेक्चर में। Thank you.